गुड मॉनिंग दोस्तों मैं आपका दोस्त आपका भाई अनीद बाग फिर से स्वागत करता हूं मेरे नए ब्लॉग पे तो अभी ब्लॉग स्टार्ट करने से पहले ये आप इधर ये अंकीत को आप देख सकते हैं बहुत टाइम से मोबैल में ही भीड़ा हुआ है और अभी वीडियो को पूरा देखिएगा और लाइक कमेंट शेर और सस्क्राइब भी कर दीजिएगा तो मिठ्धू इधर नास्ता कर रहा है तो चलते हैं अभी बाहर और बाहर का व्यू दिखाता हूं आज कैसा है आज का मौसम देखिए आज मौसम जो है वो काफी तेज धूप दे रहा है और अभी धूप तो दे रहा है लेकिन फिर तुरंट मौसम चेंज होके फिर तुरंट बारिश भी होता है और अभी यह टीवी चालू करके अभी जीद बैठा हुआ है टीवी देख रहा है देखिए किस तरह जो बिस्तर के आदमी लेट के टीवी देखते हैं लेकिन वो किस तरह देख रहा है यह बड़ी अच्छी बात के यह आदब और अंकीच जो है दोस्तो वो अपना मोबाइल में ही लगा हुआ है जब भी टाइम मिलने से वो मोबाइल पकड़ के ही बैठ जाता है अंकीच तो अभी दोस्तों घर में थोड़ा सा बूर लग रहा था जिसके लिए मैं अंकीच को बोला कि चलो फील तरफ चलते हैं यहीं घर का सामने में ही एक ठोट फील्ड है जहां पे बच्चे लोंग फुटबॉल खेलते हैं तो उधरी आ गया हूँ मैं और फील्ड भी ज़्यादा दूर नहीं है यहीं घर का सामने में ही है तो अंकीच का साथ हम लोग दोनों आए हैं रही दियो और अभी मैं आपको दिखाता हूँ यहां का जो यहीं पे मैं खड़ा होके दिखाता हूँ और इसी अंकीच जो है डेली साम को इसी ग्राउंड में ही आता है फुटबॉल खेलने के लिए तो देखिए दोस्तों यही 17 नंबर का फिल्ड है फुटबॉल फिल्ड यहीं यहीं आते हो ना खेलने डेली साम को चार वजे पहले टिसन जाते हो उसके बाद आते हो और यहां कुछ टेंड का भी समानुमाल लगाया हुआ है और यह जो आप पंडाल जैसा देख रहे हैं यहीं पे ही दुर्गा पूजा होता है तो यहां पे जो आप देख रहे हैं इसी लाइन पे मेरा साससुलोकुन का क्वार्टर है और यह जो लाइन आप देख रहे हैं यह मजली वाली दिदी लोंग यहां पे रहते हैं तो यहां पे थोड़ा देरी रुकने का बाद मैं अभी हम लोग फिर से घर तरफ जा रहे हैं क्योंकि घर में बिना बताए हम लोग आ गए थे और मेरा तो छोड़िये मैं बिना बताए अगर आऊंगा तो भी चलेगा लेकिन अंकीत को घर में ढूड़नेंगे कि यह बिना बताए कहां चला गया उसलिए घर जा रहे हैं अभी तो अभी आप यह जो किला का पेड़ देख रहे हैं इसमें बहुत फल होता था किला होता था इसमें लेकिन पेड़ टूट उट गया तो उसलिए अभी फल भी होना बंद हो गया है और अभी मैं आपको ले चलता हूँ बाहर और बाहर का मौसम दिखाता हूँ अभी कितना धूप दे रहा था और अभी तुरहंत मौसम जो है वो चेंज करके देखिए पुरा उपर में बादल जो है पुरा काला कर दिया है और लगता है फिर बहुत जोरो का बारिस आने वाला है और मैं जब भी घर से बाहर निकलता हूँ तो दोस्तों दो कुटा जो है हमेशा आते हैं यहां पे कुछ मांगते हैं खाने के लिए तो मैं बिस्किट निकला आज और दे देता हूँ सोचा और यह बिस्किट ला कि अभी यह कुटा को खिला रहा हूँ मैं जब भी निकलता हूँ बाहर में तो ये दोनों डॉगी जो है ये हमेशा आजाते हैं सामने और अभी ही मैं बारिस का बात करही रहा था कि तुरंत बारिस जो है देखिए ये बारिस चालू हो चुका है और वो भी बहुत तेज बारिस देखिए कैसा बारिस हो रहा है इधर तो सावन मैना में जैसा बारिस होता है पुरा जमा जम वैसे ही बारिस हो रहा है अभी तो अभी ऐसा ही होगा दोस्तो कभी मौसन जो है धूप और तुरंत बारिस क्योंकि सावन मैना है सावन मैना में तो ऐसा होता ही है झाल